कल मैं मार्केट गई थी तो मुझे मिल गए स्वीट कॉर्न। अभी बारिश के मौसम में बहुत ही अच्छे स्वीट कॉर्न मिलते हैं। तो ये तो मेरे घर में सीज़न के पहले ही स्वीट कॉर्न आए हुए थे और मेरी बेटी को स्वीट कॉर्न बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे भी पसंद है। स्वीट कॉर्न से कितनी सारी रेसिपी बन जाती हैं, पकौड़े बना लो, सब्ज़ी बना लो, पराठे बना लो, सैंडविच बना लो, पता नहीं और क्या क्या इससे बनता है, कितनी नई नई प्रकार की रेसिपी है। तो ये जो स्वीट कॉर्न है बिल्कुल फ्रेश ताज़ा थे, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट इसके दाने थे। मुझे स्वीट कॉर्न बहुत ही अच्छे लगते हैं। छिलके को निकाल लिया है, दोनों दो स्वीट कॉर्न मैंने ले लिए थे और दोनों के अच्छे से छिलके को हम निकाल के अलग कर लेंगे। आना ने तो पहले ही बता दिया था कि मम्मा मुझे स्वीट कॉर्न से कोई रेसिपी बना के रख देना, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो दोनों को छीलने के बाद एक नाइफ़ से इसके पूरे दानों को निकाल के भी अलग कर लेंगे। तो स्वीट कॉर्न दो थे और अच्छे बड़े साइज़ के तो बहुत सारे दाने इसमें निकल गए थे। सुबह का टाइम इतना ज़्यादा बिजी होता है, खासकर जब हमें बच्चों का लंच बनाना होता है तो ऐसा लगता है कि ऐसी कोई रेसिपी बना के तैयार कर दें जो झटपट से ही बन जाए। पानी मैंने पहले से ही गर्म करने रख दिया था, एक गंजी में पानी अच्छे से उबल गया है और ये दाने डाल देंगे हम। पाँच मिनट में दाने बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएँगे। ये देखो, सिर्फ पाँच मिनट का ही समय लगेगा, बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं दाने। और बस अब इनको एक छन्नी में हम निकाल के अलग रख लेंगे। स्वीट कॉर्न की जो सब्ज़ी है बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो ये सब्ज़ी इतनी बढ़िया लगती है कि आप किसी भी चीज़ के साथ इसको खा सकते हैं, चाहे पूड़ी हो, पराठा हो, रोटी हो, नान हो, किसी के भी साथ खाएंगे ना ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। और इसके साथ ही मैं ग्रेवी की भी तैयारी कर लूँगी। तो ये मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए और साथ में लिए मैंने पुदीना, प्याज, टमाटर, लहसुन है, काजू है, इलायची, काली मिर्च और सिर्फ एक मिर्च है, बिल्कुल छोटी वाली मिर्च है, ज़्यादा बड़ी नहीं है। और सारी चीज़ों को कढ़ाई में डाल के बिल्कुल सॉफ्ट सा हमें कर लेना है, पका लेना है। साथ में मगज के बीज भी एक चम्मच मिला दिए हैं। जब सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी तो उसको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद मिक्सी में पीस लेंगे, एक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखो सारी चीज़ें मैंने पीस ली हैं और उसी कढ़ाई में जिसमें ये भुनी हुई थी सारी चीज़ें, उसी कढ़ाई में मैंने डाला है एक चम्मच तेल। साथ में जो डेली के मसाले हम यूज करते हैं, राई, जीरा, सौंफ, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और डाल दी थोड़ी सी सफ़ेद तिल, बहुत अच्छी लगती है। सफ़ेद तिल तो हमें किसी ना किसी रूप में खाना चाहिए, उसके अनगिनत फ़ायदे होते हैं। तो मैं कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ उसमें एक चम्मच तो सफ़ेद तिल हमेशा मिलाती ही हूँ, बहुत अच्छी होती है और खाने का स्वाद भी बढ़ा देती है, बहुत बढ़िया लगती है ये। और बस वो पेस्ट डाल दिया, स्वाद अनुसार डाल देंगे नमक और कसूरी मेथी। ये मैंने घर में ही बनाई हुई थी कसूरी मेथी, बाज़ार की नहीं है। जब मेथी आती है ना बहुत सस्ती मिलती है, तो मैं उसको हमेशा धो के और सुखा के रख लेती हूँ, साल भर चलती है मेरी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और साथ में मिला दिए मैंने स्वीट कॉर्न।
अभी मुझे ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी लग रही थी, थोड़ा सा पानी डाल दिया है, उसी जार में पानी डाल देंगे जिसमें ग्रेवी को पीसा था। और बस बन गई सब्ज़ी, ऊपर से थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे। तो ये देखो कितनी बढ़िया सी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। और ये जो लाल लाल मिर्च दिख रही है ना, ये लंच बॉक्स में रखने वाली नहीं हूँ, इसको तो मैं खाऊंगी, मुझे तो बहुत अच्छी लगती है। और ये तीखी वाली नहीं है कि आप सोचें कि इतनी सारी मिर्च मैंने इसमें मिला दी है तो ये तीखी होगी तो लंच बॉक्स में रखेंगे तो बच्चे नहीं खाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ कलर वाली मिर्च है, सिर्फ देखने के लिए डाल देते हैं, जिससे सब्ज़ी का लुक अच्छा आ जाता है, कलर भी अच्छा आ जाता है, तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है। सब्ज़ी बन के हो गई है तैयार। पराठे की भी तैयारी कर लेते हैं। आटा उसन के मैंने पहले से ही रेडी कर लिया था। एक लोई लेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा घी लगा देंगे, आटे की डस्ट कर देंगे। इससे क्या होता है कि पराठे जो है ना बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट बनते हैं और वो कड़क नहीं होते हैं। कई बार लंच बॉक्स में पराठे लंबे समय तक रखे रहते हैं ना तो वो कड़क हो जाते हैं, चाहे पराठे हो या पूड़ी हो या फिर कोई और चीज़ हो, तो वो बच्चे नहीं खाने लगते ना। तो इस तरीके से घी लगा के पराठों को बनाएंगे ना तो वो बिल्कुल सॉफ्ट रहेंगे। और बस तवा भी अच्छे से गर्म हो गया है, उलट पुलट करके पराठों को सेंक लेंगे। आप चाहें तो इसके साथ लंच बॉक्स में रोटी भी रख सकते हैं। ये देखो कितना बढ़िया फूला फूला सा पराठा बन गया है। एक एक पराठा ऐसी तरीके से फूलेगा। आप थोड़ा सा घी लगा लो, बर्तन डाल दो उसके अंदर और फिर उसको लोई बना के बेलो ना, तो एक एक पराठा फूलेगा और बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा। आप सुबह का पराठा शाम को भी खाएंगे ना तो बिल्कुल सॉफ्ट बना रहेगा, वो बिल्कुल भी कड़क नहीं होता है। तो लंच के हिसाब से मैंने उसके लिए पराठे भी बना के तैयार कर लिए हैं। दो पराठे मेरे ये बन गए हैं। और मैं हमेशा बच्चों को यही सोचती हूँ कि उनको लंच बॉक्स में खाना ही रखूँ, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो बच्चे खाना नहीं खाने लगते, परेशान करते हैं। तो स्कूल में तो कंपलसरी होता है, उनको अपना लंच फिनिश करना ही होता है, तो वो सीख जाते हैं खाना। तो मैं कोशिश यही करती हूँ कि अपने बच्चों को हर प्रकार की सब्ज़ी खिलाऊँ। तो सुबह से उठ के ना मैं सबसे पहले यही सोचती हूँ कि उनके लंच बॉक्स में क्या रखूँ जो हेल्दी हो और टेस्टी हो। और मोस्टली तो मैं सब्ज़ी ही उनके लंच बॉक्स में रखती हूँ। और यकीन मानिए फ्रेंड, इतनी बढ़िया लगती ना उनको कि वो सारा लंच फिनिश करके आते हैं। ये देखो सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है। थोड़ा सा पनीर भी मैंने इसमें किसके डाल दिया था। ऐसा लग रहा है ना जैसे बड़े-बड़े होटल में या ढाबे में खाते हों, बिल्कुल वैसी ही सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। सब्ज़ी थोड़ी सी ठंडी हो गई है, थोड़ी सी ठंडी करना हमें, उसके बाद ही लंच हम पैक करेंगे। टोटल लगेगा 10 से 12 मिनट। 10 से 12 मिनट में ही आपका पूरा लंच बन के तैयार हो जाएगा।
और इस तरीके से आप लंच बनाएँगे ना तो मैं गारंटी देती हूँ कि आपके बच्चे पूरा लंच फिनिश करके आएँगे, सब्ज़ी खाना सीख जाएँगे। मेरे बच्चे भी पहले बिल्कुल नहीं खाते थे सब्ज़ी, लेकिन ना मैंने इस तरीके से उनको रखना शुरू किया है ना तो यकीन मानिए फ्रेंड पूरा लंच फिनिश करके आते हैं। तो लंच तो हो गया है रेडी और आन्या भी स्कूल चली गई है। और मुझे तो सब्ज़ी इतनी अच्छी लगी तो मैंने सोचा कि टेस्ट करके तो देखूँ कि सब्ज़ी कैसी बनी है। तो मैंने भी अपनी थाली लगा ली, ऊपर से थोड़ा सा पनीर डाल देंगे इसके ऊपर। और बस आज की मेरी थाली भी हो गई है रेडी और टेस्ट करके आपको बताती हूँ कि ये सब्ज़ी कैसी बनी हुई है। वैसे खुशबू तो इसमें बहुत बढ़िया आ रही है। तो बताइए फ्रेंड, मैं डेली आपके साथ लंच बॉक्स रेसिपी शेयर करती हूँ, आपको अच्छी लगती है या नहीं लगती है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए और बताइए कि मैं और किस तरह से लंच बॉक्स बना सकती हूँ, मुझे आइडिया आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Okay, take care and bye bye.